ओम श्री साई नाधाय नमा आज हम पढ़ेंगे अध्याय सोला और सत्रा हम इन निम्न विश्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे शीग्र ब्रह्म ज्यान की प्राप्ति ब्रह्म ज्यान की योग्यताय बाबा का उपदेश बाबा का वैशिष्ट्य इन दो अध्यायों में एक धनाध्य ने किस प्रकार साई बाबा से शीग्र ब्रह्म ज्यान प्राप्त करना चाहा इसका वर्णन है पूर्व विशय गत अध्याय में श्री चोलकर का अल्प संकल्प किस प्रकार पूर्ण तह फली भूत हुआ इसका वर्णन किया गया है उस कथा में श्री साई बाबा ने दर्शाया था कि प्रेम तथा भक्ति पूर्वक अर्पित की हुई तुछ वस्तु भी वे सहर्ष स्वीकार कर लेते थे परन्तु यदि वे एहंकार सहित भेट की गई तो वेह अस्वीकृत कर दी जाती थी पूर्ण सचिदानंद होने के कारण वे ब्रह्म आचार विचारों को विशेश महत्व ना देते थे और विनम्रता और आदर सहित भेट की गई वस्तु का स्वागत करते थे यथार्थ में देखा जाये तो सद्गुरु साई बाबा से अधिक दयालू और हितैशी दूसरा इसंसार में कौन हो सकता है उसकी तुलना समस्ते इच्छाओं को पूर्ण करने वाली चिंतामणी या कामधेनु से भी नहीं हो सकती जिस अमूल्य निधी की वो पलब्दी हमें सद्गुरु से होती है वे कल्पना से भी परे है ब्रह्म ज्यान प्राप्ती की इच्छा से आई हुए एक धनाड्य वेक्ती को श्री साय बाबा ने किस प्रकार उपदेश दिया उसे अब श्रमण करे एक धनी वेक्ती अपने जीवन में सब प्रकार से संपन्न था उसके पास अतुल, संपत्ती, घोडे, भूमी और अनेक दास और दासियां थी जब बाबा की कीर्थी उसके कानों तक पहुँची तो उसने अपने एक मित्र से कहा मेरे लिए अब किसी वस्तु की अभिलाशा शेश नहीं रहे गई है इसलिए अब शिर्डी जाकर बाबा से ब्रह्म ज्यान प्राप्त करना चाहिए और यदि किसी प्रकार उसकी प्राप्ती हो गई तो फिर मुझ से अधिक सुखी और कौन हो सकता है उनके मित्र ने उन्हें समझाया कि ब्रह्म ज्यान की प्राप्ती सहज नहीं है विशेश कर तुम जैसे मोह ग्रस्त को जो सदैवस्त्री, संतान और द्रव्यो पार्जन में ही फसा रहता है तुम्हारी भ्रह्म ज्यान की आकांग्षा की पूर्ती कौन करेगा जो भूल कर भी कभी एक फूटी कोड़ी को भी दान नहीं देता अपने मित्र के परामर्ष की उपेक्षा कर वे आने जाने के लिए एक तांगा लेकर शिरडी आए और सीधे मस्जित पहुँचे साइबाबा के दर्शन कर उनके चर्णों पर गिरे और प्रार्टना की आप यहां आने वाले समस्त लोगों को अल्प समय में ही ब्रह्म दर्शन करा देते हैं केवल यही सुनकर मैं बहुत दूर से इतना मार्ग चल कर आया हूँ मैं इस यात्रा से अधिक ठक गया हूँ यदि कहीं मुझे ब्रह्म ज्यान की प्राप्ती हो जाए तो मैं ये कश्ट उठाना अधिक सफल और सार्थक समझूंगा बाबा बोले मेरे प्रियमित्र इतने अधीर ना हो मैं तुम्हें शीक्र ही ब्रह्म का दर्शन करा दूंगा मेरे सब वेवहार तो नगद ही हैं और मैं उधार कभी नहीं करता इसी कारण अनेक लोग धन, स्वास्थ, शक्ति, मान, पद, आरोग्य तथा अन्य पदार्थों की इच्छा पूर्ति के हेतु मेरे समीप आते हैं ऐसे तो कोई बिल्ला ही आता है जो ब्रह्म ज्यान का पिपासु हो भौतिक पदार्थों की अभिलाशा से यहां आने वाले लोगों का कोई अभाव नहीं परन्तु आध्यात्मिक जिग्यासुओं का आगमन बहुत ही दुल्लब है मैं सोचता हूँ की ये शण मेरे लिए बहुत ही धन्य तधा शुब है जब आप सरीखे माहानुभाव यहां पधार कर मुझे ब्रह्म ज्यान देने के लिए जोर दे रहे हैं मैं सहर्ष आपको ब्रह्म दर्शन करा दूँगा ये कहकर बाबा ने उन्हें ब्रह्म दर्शन कराने के हेतू अपने पास बिठा लिया और इधर उधर की चर्चाओं में लगा दिया जिससे कुछ समय के लिए वे अपना प्रश्न भूल गए उन्होंने एक बालक को बुला कर नंदू मारवाडी के यहां से पांच रुपे उधार लेने को भेजा लड़के ने वापस आकर बतलाया कि नंदू का तो कोई पता नहीं है और उसके घर पर ताला पड़ा है फिर बाबा ने उसे दूसरे वेबारी के यहां भेजा इस बार भी लड़का रुपे लाने में असफल ही रहा इस प्रयोक का दो तीन बार दोराने पर भी उसका परिणाम पूर्वबत ही निकला हमें ग्यात ही है कि बाबा स्वेम सगुन ब्रह्म के अवतार थे यहां प्रश्न हो सकता है कि इस पांच रुपे सरी की तुछ राशी की अधार्त में उन्हें आवशक्ता ही क्या थी उन्हें बिलकुल आवशक्ता ही ना थी वे तो पूर्ण रीती से जानते होंगे कि नंदु घर पर नहीं है यह नाटक तो उन्होंने केवल अनवेशक के परिक्षार्त ही रचा था ब्रह्म जिग्यासु महाशे जी के पास नोटों की गड़ियां थी और यदि वे सचमुच ही ब्रह्म ज्यान की आकांग्शी होते तो इतने समय तक शान्द ना बैठते जब बाबा वेक्रता पूर्वक पांच रुपे उधार लाने के लिए बालक को यहाँ वहाँ दोड़ा रहे थे तो वे दर्शक बने ही ना बैठे रहते वे जानते थे कि बाबा अपने वचन पूर्ण कर रिन अवश्य चुकाएंगे यदपी बाबा द्वारा इच्छित राशी बहुत ही अल्प थी फिर भी वे स्वेम संकल्प करने में असमर्थ ही रहा और पांच रुपे उधार देने तक का साहस ना कर सका पाठक थोड़ा विचार करें कि ऐसा वेक्ती बाबा से भ्रम ज्यान जो विश्व की अति श्रेष्ट वस्तु है उसकी प्राप्ती के लिए आया है यदि बाबा से सच्मुच प्रेम करने वाला अन्य कोई वेक्ती होता तो वे केवल दर्शक ना बन कर तोरंत ही पांच रुपे दे देता परंतो इन महाशे की दशा तो बिलकुल ही विपरीत थी उन्होंने ना रुपे दिये और ना शान्त ही बैठे वरन वापस जल्द लोटनी की तैयारी करने लगे और अधीर होकर बाबा से बोले अरे बाबा कृपया मुझे शीग्र ब्रह्म ज्यान दो बाबा ने उत्तर दिया की मेरे प्यारे मित्र क्या इस नाटक से तुम्हारी समझ में कुछ नहीं आया मैं तुम्हें ब्रह्म दर्शन कराने का ही तो प्रयत्न कर रहा था संशेप में तातपर्य ये है कि ब्रह्म का दर्शन करने के लिए पाँच वस्तुओं का त्याग करना पड़ता है पहला पाँच प्राण दूसरा पाँच इंद्रिया तीसरा मन चौथा बुद्धी तथा पाँचवा अहंकार ये हुआ ब्रह्म ज्यान आत्मन भूती का मार्ग भी उसी प्रकार है जिस प्रकार तलवार की धार पर चलना श्री साई बाबा ने फिर इस विशे पर विस्तृत वक्तव्य दिया जिसका सारांश ये है ब्रह्म ज्यान या आत्मन भूती की योग्यताएं सामान्य मनुष्य को प्रायाह अपने जीवन काल में ब्रह्म के दर्शन नहीं होते उसकी प्राप्ती के लिए कुछ योग्यताओं का भी होना नितांत आवश्यक है पहला मुमुक्षुत्व मुक्ती की तीव्र उत्खंधा जो सोचता है कि मैं बंधन में हूँ और इस बंधन से मुक्त होना चाहे तो इस धे की प्राप्ती के लिए उत्सुकता और ध्र संकल्प से प्रैत्न करता रहे तधा प्रतेक परस्थिती का सामना करने को तयार रहे वही इस आध्यात्मिक मार्ग पर चलने योग्य है दूसरा विरक्ती लोक पर लोक के समस्थ पदार्थों से उदा सीन्ता का भाव एहिक वस्तुएं लाब और प्रतिष्था जो की कर्म जन्य है जब तक इन से उदा सीन्ता उत्पन ना होगी तब तक उसे आध्यात्मिक जगत में प्रवेश करने का अधिकार नहीं है इश्वर ने हमारी इंद्रियों की रचना ऐसी की है कि उनकी स्वाभाविक वृत्ती सदैव बाहर की और आक्रिष्ट करती है हमें सदैव बाहर का ही ध्यान रहता है ना की अंतर का जो आत्म दर्शन और दैविक जीवन के इच्छुक हैं उन्हें अपनी द्रिष्टी अंतर मुखी बना कर अपने आप में ही लीन होना चाहिए चौथा पाप शुद्धी जब तक मनुष्य दुष्टता त्याग कर दुष्कर्म करना नहीं छोड़ता तब तक ना तो उसे पूर्ण शान्ती ही मिलती है और ना मन ही स्थिर होता है वे मात्र बुद्धी बलद्वारा ज्यान लाब कदापी नहीं कर सकता पाँचवा उचित आचरण जब तक मनुष्य सत्यवादी त्यागी और अंतर मुखी बन कर ब्रह्माचर्य व्रत का पालन करते हुए जीवन व्यतीत नहीं करता तब तक उसे आत्मोप लब्दी संभव नहीं है चटा सार वस्तू ग्रहन करना दो प्रकार की वस्तूएं है नित्य और अनित्य पहली आध्यात्मिक विश्यों से संबंदित है तथा दूसरी सांसारिक विश्यों से मनुष्य को इन दोनों का सामना करना पड़ता है उस विवेक द्वारा किसी एक का चुनाव करना पड़ता है विद्वान पुरुष्य अनित्य से नित्य को श्रेयस कर मानते हैं परन्तु जो मूड मती हैं वे आसक्तियों के वशी भूत होकर अनित्य को ही श्रेष्ट जानकर उस पर आचरण करते हैं सात्वा मन और इंद्रियों का निग्रह शरीर एक रत है आत्मा उसका स्वामी तदा बुद्धी सार्थी है मन लगाम है और इंद्रियां उसके घोडे इंद्रिया नियंत्रन ही उसका पत है जो अल्प बुद्धी है और जिनके मन चंचल है तथा जिनकी इंद्रिया सार्थी के दुष्ट घोडों के समान है वे अपने गंतव्य स्थान पर नहीं पहुँचते तथा जन्म मित्यु के चक्र में ही घूंगते रहते है परंतु जो विवेक शील है जिन्होंने अपने मन पर नियंत्रण कर लिया है तथा जिनकी इंद्रिया सार्थी के उत्तम घोडों के समान नियंत्रण में है वे ही गंतव्य स्थान पर पहुँच पाते हैं अर्थात उन्हें परंपद की प्राप्ती हो जाती है और उनका पुनर जन्म नहीं होता जो व्यक्ति अपनी बुद्धी द्वारा मन को वश में कर लेता है वे अंत में अपना लक्ष प्राप्त कर उस सर्वशक्तिमान भगवान विश्रू के लोक में पहुँच जाता है आठ्वा मन की पवित्रता जब तक मनुष्य निश्काम कर्म नहीं करता तब तक उसे चित्त शुद्धी एवं आत्मदर्शन संभव नहीं है विशुद्ध मन में ही विवेक और वैराग्य उत्पन होते हैं जिससे आत्मदर्शन के पत में प्रगती हो जाती है अहंकार शुन्य हुए बिना त्रिशना से चुटकारा पाना संभव नहीं है विशेवासना आत्मन भूती के मार्ग में विशेश बाधक है यह धार्णा कि मैं शरीर हूँ एक ब्रह्म है यदि तुम्हें अपने जीवन के धेर को प्राप्त करने की अभी लाशा है आस्तक्ति का सर्वथा त्याग कर दो नवा गुरू की आवशक्ता आत्मज्यान इतना गूड और रहस्मई है कि मात्र निज प्रयत्न से उसकी प्राप्ती संभव नहीं इस कारण आत्मन भूती प्राप्त गुरू की साहयता बरम आवश्यक है अत्यंत कठिन परिश्रम और कष्टों के उपरांत भी दूसरे क्या देश सकते हैं जो ऐसे गुरू की कृपा से सहज ही प्राप्त हो सकता है जिसने स्वेम उसमार्ग का अनुसरण कर अनुभव कर लिया हो वही अपने शिश्यकों भी सरलता पूर्वक पग पग पर आध्यात्मक उन्नती करा सकता है जब भगवान किसी पर कृपा करते हैं तो वे उसे विवेक और वैराग्य देकर इस भवसागर से पार करा देते हैं ये आत्मन भूती ना तो ना प्रकार की विद्याओं और बुद्धी द्वारा हो सकती है और ना शुष्क वेदा ध्यन द्वारा ही इसके लिए जिस किसी को ये आत्मा बर्ण करती है उसी को प्राप्ट होती है तथा उसी के सम्मुक वै अपना स्वरूप प्रकट करती है कठो पनिशद में ऐसा ही वर्णन किया गया है बाबा का उपदेश जब यह उपदेश समाप्थ हो गया तो बाबा उन महाशे से बोले की अच्छा महाशे आपकी जेब में पांच रुपे के पचास गुना रुपियों के रूप में ब्रह्म है उसे एक रुपिया बाहर निकालिये उसने नोटों की गड़ी बाहर निकाली और गिनने पर सबको अत्यंत माश्चर्य हुआ कि वे दस दस के पच्चीस नोट थे बाबा की ये सर्वग्यता देख कर वे महाशे द्रवित हो गए और बाबा के चड़नों पर गिर कर आशिरवाद की प्रातना करने लगे तब बाबा बोले की अपना ब्रह्म का ये बंडल लपेट लो जब तक तुम्हारा लोब और इर्श्या से पूर्ण छुटकारा नहीं हो जाता तब तक तुम ब्रह्म के सत्य स्वरूप को नहीं जान सकते जिसका मन, धन, संतान और एश्वर में लगा है बेह इन सब आसक्तियों को त्यागे बिना कैसे ब्रह्म को जानने की आशा कर सकता है आसक्ति का ब्रह्म और धन की त्रिश्णा दुख का एक भवर है जिसमें आहंकार और इर्श्या रूपी मगरों का बास है जो इच्छा रहित होगा केवल वहीव भव सागर पार कर सकता है त्रिश्णा और ब्रह्म के पारस पर एक संबंद इसी प्रकार के हैं अतह वे परस पर कटर शत्रु हैं तुलसी दास जी कहते हैं जहां राम तहां काम नहीं जहां काम नहीं राम तुलसी कब हूँ होत नहीं रवी रजनी इक ठाम जहां लोब है वहां ब्रह्म के चिंतन या ध्यान की गुन जाइश ही नहीं है फिर लोबी पुरुष को विरक्ती और मोक्ष की प्राप्ती कैसे हो सकती है लाल्ची पुरुष को ना तो शान्ती है और ना ही संतोश और ना वे दिड़ निश्चे ही हो पाता है यदि कण मात्र भी लोब मन में शेश रह जाए तो समझना चाहिए कि सब साधनाय व्यर्थ हो गई एक उत्तम साधक यदि फल प्राप्ती की इच्छा या अपने कर्तव्यों का प्रतिफल पाने की भावना से मुक्त नहीं है और यदि उनके प्रति उसमें अरुची उत्पन ना हो तो सब कुछ व्यर्थ ही हुआ वह आत्मन भूती प्राप्त करने में सफल नहीं हो सकता जो अहंकारी तथा सदैव विशे चिंतन में रत है उन पर गुरु के उपदेशों तथा शिक्षा का कोई प्रभाव नहीं पड़ता अताह मन की पवित्रता अत्यंद आवश्यक है क्योंकि उसके बिना आध्यात्मिक सादनाओं का कोई महत्व नहीं तथा वे निरादंब ही है इसलिए श्रेयसकर यही है कि जिसे जो मार्ग बुद्धी गम में हो वे उसे ही अपनाए मेरा खजाना पूर्ण है और मैं प्रत्यक की इच्छा अनुसार उसकी पूर्ती कर सकता हूँ परन्तु मुझे पात्र की योग्यता अयोग्यता का भी ध्यान रखना पड़ता है जो कुछ मैं कह रहा हूँ यदि तुम मुसे एकाग्र होकर सुनोगे तो तुम्हें निश्चे ही लाब होगा इस मस्जिद में बैठकर मैं कभी असत्य भाशन नहीं करता जब घर में किसी अतिथी को निमंत्रन दिया जाता है तो उसके साथ परिवार अन्यमित्र और संबंधी आधी भी भोजन करने के लिए आमंत्रित किये जाते हैं बाबा द्वारा धनी महाशय को दिये गए इस ज्ञान भोज में मस्जिद में उपस्थित सभी जन्न सम्मिलित थे बाबा का आश्रवात प्राप्त कर सभी लोग उन धनी महाशय के साथ हर्ष और संतोष पूर्वक अपने अपने घरों को लौट गए बाबा का वैशिष्ट्य ऐसे संत अनेक हैं जो घर त्याग कर जंगल की गुफाओं या जोपडियों में एकांद वास करते हुए अपनी मुक्ति या मोक्ष प्राप्ति का प्रयत्न करते रहते हैं वे दूसरों की किंचित मात्र भी वो पेक्षा ना कर सदा ध्यान नस्त रहते हैं श्री साई बाबा इस प्रकरती के ना थे यद पि उनके कोई घर द्वार स्त्री और संतान समीप या दूर के संबंधी ना थे फिर भी वे संसार में ही रहते थे वे केवल चार पाँच घरों से भिक्षा लेकर सदा नीम व्रिक्ष के नीचे निवास करते तदा समस्त सांसारिक बैवहार करते रहते थे इस विश्व में रहकर किस प्रकार आचरण करना चाहिए इसकी भी वे शिक्षा देते थे ऐसे साधू या संत प्राया बिल्ले ही होते हैं जो स्वेम भगवत प्राप्ती के पश्चाथ लोगों के कल्यान आर्थ प्रयत्न करें श्री साइबाबा इन सब में अग्रणिय थे इसलिए हे मारपंत कहते हैं वे देश धन्य है वे कुटुम्ब धन्य है तधा वे माता पिता धन्य है जहां साई बाबा के रूप में यह आसा धारन परम श्रेष्ट अनमोल विशुद्ध रत्न उत्पन हुआ ओमश्री साइनाथा ए नमहा धन्यवाद्य